Hello CMA students, oh sorry, आज मैं बोलूंगा हेलो सीएमए फ्रेंड्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? गाइस फ्रेंड्स इसलिए क्योंकि अब मैं आपका फ्रेंड हूं, क्योंकि मैं खुद एक स्टूडेंट हूं। यस गाइस, आज मैंने सीएमए के अंदर ऑनलाइन एडमिशन करवा ली है। Yes, now I am also a CMA student and I am proud to be a CMA student. Yes, मैं भी सीएमए का स्टूडेंट हूं। आज मैंने ऑनलाइन एडमिशन करवाई है और जैसे कि कल मैंने वीडियो में कहा था कि कल मैं CMA STUDENT बन जाऊंगा, कल मैं सीएमए की एडमिशन करवा लूंगा, तो वो मैंने करवा ली है, बिल्कुल करवा ली है। मैं आपको दिखा देता हूं, मुझे एक्नॉलेजमेंट आ चुकी है, acknowledgement of application for student registration. This is a system generated email, please do not reply to this email. Thank you for submitting your application for intermediate. Details of your application are as follows: application number this, course type this, coaching type this, postal, mobile, date of birth, etc., etc. Yes guys, तो अब मैं CMA STUDENT हूं, मैं आपकी कम्युनिटी का हिस्सा हूं, स्टूडेंट कम्युनिटी का हिस्सा हूं। अब आप मुझसे अपनी प्रॉब्लम खुल के शेयर कर सकते हैं, not as a faculty but as a friend. अब तक मेरा रिश्ता जो आपके साथ था ना, वो फैकल्टी और स्टूडेंट का था, बट अब हम लोग फ्रेंड्स हैं, हम स्टूडेंट्स हैं, भाई बहन हैं, आप सब मेरे भाई हो, बहनें हो, एटसेट्रा। तो डोंट वरी, डरने की बात नहीं है। अब आप अपनी प्रॉब्लम को खुल के मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो। और अब अगर इंस्टीट्यूट को CMA STUDENT के साथ बात करनी है तो हम बिल्कुल बात करने के लिए तैयार हैं। एक बात मैं आपको और बता दूं, एक बात मैं आपको और बता दूं, मेरा भी अब सीएमए इंटर में एडमिशन हो चुका है, तो मेरा भी जून 22 में एग्जाम है और मैं भी एग्जाम देने वाला हूं। और मैं भी CMA STUDENT से क्वेश्चन पूछूंगा कि भाई आप बताइए, मेरा एग्जाम होने वाला है जून 22 में, तो ये एग्जाम ऑफलाइन होने वाला है या ऑनलाइन? क्लियर करिए हमें। आप बताइए, क्या जो प्रॉब्लम मेरे भाई बहनों ने फेस की जिनका एग्जाम मुझसे पहले हुआ है, क्या वो प्रॉब्लम मैं तो फेस नहीं करूंगा? टाइपिंग अभी भी करनी पड़ेगी या हटाने वाले हो आप? पैरेलल, अ, ऑनलाइन ऑफलाइन चलने वाला है, खाली ऑनलाइन चलने वाला है, खाली ऑफलाइन चलने वाला है, क्या होने वाला है भाई? क्लियर करो। और जो प्रॉब्लम्स मेरे भाई बहनों ने फेस की है उनका सॉल्यूशन कब मिलेगा? मतलब, अ, वेटेज के अकॉर्डिंग एग्जाम में ना आना, कीबोर्ड का खराब होना, लाइट का चले जाना, सॉफ्टवेयर का हैंग हो जाना, सॉफ्टवेयर का बंद हो जाना, और, और पता नहीं कितनी प्रॉब्लम है, 15 मिनट का, अ, क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए ना देना, ये सब प्रॉब्लम चलेंगी या बंद होगा? भाई मैं स्टूडेंट हूं, मेरा हक बनता है क्वेश्चन पूछने का, मेरा हक बनता है और मैं पूछूंगा सारे क्वेश्चंस, और मुझे उनका आंसर चाहिए सीएमए से, बिल्कुल चाहिए। और मैं एज ए स्टूडेंट पूछ रहा हूं, अब मैं एज ए फैकल्टी नहीं पूछ रहा कि on behalf of my student, नहीं, मैं अपने बिहाफ पे पूछ रहा हूं कि बताइए भाई मैंने एडमिशन करवाई है, क्या होने वाला है, क्या मेरा स्टडी मटेरियल अपडेटेड होगा, क्या मुझे स्टडी मटेरियल लेटेस्ट अमेंडमेंट के साथ मिलेगा, क्या उसमें पुराने तरीके से क्वेश्चंस तो नहीं होंगे? भाई मुझे सब क्वेश्चनों के जवाब चाहिए, मैं एज ए स्टूडेंट हूं। और एक बात सच बताऊं आज, बड़े ध्यान सुनना, स्टूडेंट का दर्द ना एक स्टूडेंट ही समझ सकता है।
होता क्या ना, जब किसी को दर्द होता ना तो वो दर्द हम समझ तो सकते हैं लेकिन फील नहीं कर सकते। फील तो वही कर सकता है जिसको दर्द हो रहा होता है। इसी तरह एक स्टूडेंट का दर्द समझने के लिए स्टूडेंट बनना पड़ता है। सच बताऊं, ये स्टूडेंट का दर्द कहां से शुरू होता है? जब वो पहली बार रजिस्ट्रेशन करवाता ना तो तेईस हजार एक सौ रुपये की फीस लगती है भाई साहब। छोटी फीस नहीं है, काफ़ी अच्छी खासी फीस है। मैं समझ सकता हूं कि twenty three thousand one hundred rupees fees किस किस स्टूडेंट ने कैसे कैसे पे की होगी। हो सकता है किसी स्टूडेंट ने बड़ी मुश्किलों से वो पे की हो। उसके बाद कोचिंग का खर्चा, दिल्ली से अपने शहर से बाहर रहने का खर्चा, और फिर एक साल एग्जाम ही ना होना, जून का पेपर मिस हो जाना, और वो इतना बड़ा टाइम वेस्टेज, चलो पैसा तो अपनी जगह है, फिर इतना बड़ा टाइम वेस्टेज होना, और टाइम वेस्ट हुआ तो हुआ, फिर दिसंबर तक जब बात पहुंची तो यही क्लियर नहीं है कि एग्जाम कैसा होगा। आखिरी मोमेंट तक उसे पता नहीं है कि एग्जाम में क्या होने वाला है। और जब वो पहला एग्जाम देने आता है तो वो देखता है पेपर पैटर्न ही सेम नहीं है। कभी मॉक टेस्ट कर रहा है, कभी कह रहा है नहीं नहीं ये वाला मॉक टेस्ट नहीं आएगा, दूसरे तरीके से आएगा, कभी कह रहा है ऐसे आएगा। मतलब यार वो दर्द जो वो फील कर रहा है ना, वो दर्द एक स्टूडेंट ही फील कर रहा है और कोई फील भी नहीं कर सकता। मैं तो ये सोच के भी डरता हूँ क्या ऐसा होने वाला है, अगर मैंने सीएमए ज्वाइन किया कहीं मेरे साथ तो ऐसा नहीं होगा। भाई आखिरकार मैं भी तो अब सीएमए करूंगा ना, मैंने नाम की तो ज्वाइन नहीं की ना, मैं पूरी करूंगा। मैं बिल्कुल मैं, मैं सारे एग्जाम्स दूंगा, पूरी मतलब मेहनत से पास होऊंगा, पास होने की पूरी कोशिश करूंगा, मैं सीएमए करूंगा डेफिनेटली। तो मुझे भी चिंता है इस बात की भाई कहीं ये सब कुछ मेरे साथ तो नहीं होने वाला, और अगर ऐसा होने वाला है तो मैं अभी से आवाज़ उठाऊंगा, मुझे इन सबके क्वेश्चनों के जवाब चाहिए। नहीं, अब ऐसा नहीं होगा, हम ऐसा नहीं होने देंगे भाई। मुझे अगर मॉक टेस्ट पेपर इशू किया जाता है तो वो बिल्कुल सेम पैटर्न मुझे एग्जाम में चाहिए। मॉक टेस्ट का मतलब यही होता है कि आप ये करके देख लो, ऐसा ही एग्जाम आएगा। क्वेश्चन चेंज कर लो भाई, लेकिन पैटर्न क्यों चेंज कर रहे हो? ये सब चाहिए। और अगर सीएमए इंस्टीट्यूट सिर्फ सीएम, CMA STUDENT से ही बात करना चाहता है ना, तो हम बात करने को तैयार हैं, बिल्कुल बात करने को तैयार हैं, बिल्कुल। तो हमसे बात करो, हमारी प्रॉब्लम सुनो भाई। हम कोई सड़क पे नहीं उतरे हैं, और जब जरूरत पड़ेगी तो उतरेंगे। जब कोई ऐसा माहौल होगा, जब उतरने का टाइम आएगा तो सड़क पे भी उतरेंगे, बिल्कुल उतरेंगे। लेकिन अभी तक तो मुझे लगता है कि उसकी ज़रूरत नहीं है। तो मैं चाहता हूं कि सीएमए इंस्टीट्यूट तक ये वीडियो पहुंचे, जो उनकी काउंसिल मेंबर है उन तक ये बात पहुंचे और वो इस बात का जवाब दे कि प्लीज़ अब बताइए आगे कैसे होगा, पैटर्न सेम रहेगा या चेंज करने वाले हो, मॉक टेस्ट के अकॉर्डिंग एग्जाम आएंगे या नहीं आएंगे, ये सब जानना है। तो गाइस बस आज की वीडियो में तो मैं सिर्फ आपको यही बताने आया था कि मैं भी अब आपके साथ हूँ, मैं एक CMA STUDENT हूँ। Thank you so much, आप सब लोगों के साथ मैं जुड़ चुका हूँ अब, और हम लोग डेफिनेटली इस लड़ाई को आगे लड़ेंगे और तब तक लड़ेंगे जब तक हमें इंसाफ नहीं मिल जाता। डेफिनेटली लड़ेंगे, तब तक चलते रहेंगे जब तक हमें बात, हमारी फाइनल बात नहीं हो जाती कि भाई इसका क्या होने वाला है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही।